Hey guys, once again welcome to exam study. This is Shubham Singh. और ये जो हमारा वोकैबुलरी के सेशन था यानी कि SSC CGL 2020, उसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे। तो देखिए, ये सेशन कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको दो मीनिंग फिर आज के लिए देता हूँ। ऑनर्स और एक वर्ड है फर्वेंट, ये दोनों हमारे SSC CGL में पूछी गई हैं। ऑनर्स ONUS और फर्वेंट FERVENT, इनका आपको सिमिलर मीनिंग बताना है और आप कमेंट करके बताएं। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। जो हमारा पहला वर्ड लिखा हुआ है यहाँ पे टॉम। टॉम मतलब क्या होता है? टॉम जो हमारा वर्ड लिखा होता है, टॉम का मतलब होता है जो मज़ार होती है, यानी कि मुस्लिम्स की आपने मज़ार देखी होगी, ऐसे कब्र टाइप की होती है और उसे बोलते हैं टॉम्ब। नेक्स्ट वर्ड लिखा हुआ है जिसे बोलते हैं मोजेलियम। मोजेलियम मतलब क्या होता है? मोजेलियम मतलब होता है जो हमारा मकबरा होता है उसे बोलते हैं मोजेलियम। यानी कि टॉम और मोजेलियम इन दोनों में डिफरेंस क्या है? मज़ार तो नॉर्मली आप देखते होंगे कि किसी भी व्यक्ति की बना दी जाती है, लेकिन जो मकबरा होता है, आपने जैसे कि ताजमहल, ताजमहल क्या है? ताजमहल एक मोजेलियम है यानी कि मकबरा है। और मज़ार आप नॉर्मली देखते हैं कि जो आम लोगों की बना दी जाती है। नेक्स्ट वर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है एपिटैफ। एपिटैफ मतलब क्या होता है? एपिटैफ मतलब होता है जो जिसे बोलते हैं समाधि लेख, यानी कि आपने देखा होगा यहाँ पे समाधि बनी होती है और यहाँ पर जो लिखा होता है कुछ, तो जो भी कुछ लिखा होता है उसे बोलते हैं, यानी कि पत्थर में जो कुछ भी लिखा रहता है वो उसे बोलते हैं एपिटैफ। नेक्स्ट वर्ड लिखा हुआ पियर। पियर मतलब क्या होता है? पियर, ये जो आपको ये फोटो दिख रही है, ये यहाँ पर समुद्र है और समुद्र में ये एक स्टैचू यानी कि ये जो बना हुआ है, तो पियर मतलब होता है समुद्र में थोड़े दूर तक बना हुआ जो स्ट्रक्चर है उसे बोलते हैं पियर। और इसके कई सारे मीन होते हैं, जो बोलते हैं पियर बोलते हैं, या आप जेटी भी बोलते हैं, JETTY, या बोल सकते हैं क्वे, QUAY, या बोल सकते हैं wharf, WHARF। Wharf, quay, jetty, pier, इन सब का मतलब होता है समुद्र में थोड़ी दूर तक जो स्टैचू बना होता है उसे बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा लिखा हुआ है ग्रेव। ग्रेव मतलब क्या होता है? ग्रेव वर्ड होता है, ग्रेव मतलब होता है हमारा जिसे बोलते हैं कब्र, और इसी से हमारा मिलता जुलता वर्ड होता है जिसे बोलते हैं ग्रेव यार्ड, या एक वर्ड होता है जिसे बोलते हैं चर्च यार्ड, या बोल सकते हैं जिसे सिमेट्री, यानी कि जो शमशान होता है उसे बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड लिखा हुआ है रेत। रेत मतलब क्या होता है? रेत मतलब होता है जो मज़ार होता है ना, मज़ार पर चढ़ाई जाने वाली माला, यानी कि जो मज़ार पर जो माला चढ़ाई जाती है उसे रीत बोलते हैं, WREATH। और यहीं पर अगर हमारा वर्ड लिखा हो WREATHE, देखिए रीत और रीत दोनों सेम वर्ड हैं, लेकिन यहाँ पर ई लगा हुआ है। तो रीत मतलब होता है माल्यार्पण करना, यानी कि किसी को माल्यार्पण करने के लिए रीत वर्ड आता है WREATHE। तो यहाँ पर ई है, यहाँ पर ई नहीं है। इन दोनों को आप बहुत ज़्यादा ध्यान से देखें। नेक्स्ट वर्ड जैसे कि रीत आता है, उसके बाद एक वर्ड आता है हमारा गार्लैंड। ये गार्लैंड लिखा हुआ है। गार्लैंड मतलब क्या होता है? गार्लैंड जो गले की माला होती है, गले की माला के लिए वर्ड आता है गार्लैंड। और जो हमारी एक वर्ड आता है रोजरी, ROSARY। Rosary का मतलब क्या होता है? जो हमारी पूजा की माला होती है उसके लिए वर्ड आता है रोजरी। तो मैंने सारे जितने भी टाइप की माला होती हैं सभी को मैंने आप सभी प्रकार की माला के बारे में मैंने डिस्कस किया। रोजरी, गार्लैंड, रीत या रीत जो हमारा है माल्यार्पण करने वाला। तो अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट वर्ड लिखा हुआ है ट्राइब्यूट। ट्राइब्यूट मतलब क्या होता है? ट्राइब्यूट बोलते हैं या बोलते हैं ओबिसियंस बोलते हैं, यानी कि OBESIANCE, ओबियंस, या बोलते हैं होमेज। नॉर्मल से वर्ड है ये। इसका मतलब होता है श्रद्धांजलि देना या श्रद्धांजलि बोलते हैं। तो ट्राइब्यूट हो गया, ओबिसियंस हो गया, होमेज हो गया, सभी का मतलब होता है श्रद्धांजलि। नेक्स्ट वर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है स्केल्टन। स्केल्टन मतलब क्या होता है? और हाँ, यहाँ से एक वर्ड मुझे याद आया, लिखा रहता है पे फ्लोरल ट्राइब्यूट, यानी कि पुष्पांजलि अर्पित करना। ये वर्ड कब आता है लिख के? आप देखते होंगे कि जैसे कि हमारे पीएम हैं या सीएम हैं और कहीं पर जाते हैं, किसी की समाधि स्थल पर जाते हैं, जब किसी जयंती वगैरह होती है तो वहाँ पर क्या करते हैं कि ये पुष्पांजलि अर्पित करते हैं। तो लिख के आता है हमारा न्यूज़पेपर में वर्ड आता है, हेडलाइन जो होती है pay floral tribute by PM, तो मतलब कि पुष्पांजलि अर्पित करने के लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट ये वर्ड जो यहाँ पर लिखा हुआ है हियर्स मतलब क्या होता है? हियर्स मतलब जो हमारा होता है जिसे बोलते हैं डेड बॉडी व्हीकल, यानी कि जो शव वाहन होता है, शव वाहन के लिए हमारा हियर्स वर्ड यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट वर्ड लिखा हुआ है कार्टेज, CARTEGE। Cartage मतलब क्या होता है? कार्टेज या बोलते हैं हम लोग फनरल प्रोसेशन, PROCESSION, PROCESSION। Funeral procession मतलब होता है जिसे बोलते हैं जनाजा, यानी कि क्या होता है जब डेड बॉडी हमारी होती है और डेड बॉडी को जब ले जाते हैं तो उसके साथ में जो भी लोग चलते हैं पूरा जनाजा निकलता है, यानी कि अर्थी की जो यात्रा होती है, अंतिम यात्रा होती है, उसको बोलते हैं कार्टेज या फनरल प्रोसेशन, यानी कि अंतिम यात्रा आप बोल सकते हैं, जनाजा बोल सकते हैं, उसके लिए आता है वर्ड। नेक्स्ट वर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है क्रीमेट। क्रीमेट मतलब क्या होता है? क्रीमेट मतलब होता है जो दाह संस्कार होता है, जो संस्कार वगैरह करते हैं उसे बोलते हैं cremate, CREMATE। Next word लिखा हुआ है lit the pyre. Lit the pyre मतलब क्या होता है? लिट the pyre मतलब होता है जो डेड बॉडी होती है, या बोलते हैं चिता को आग लगाना। नेक्स्ट वर्ड लिखा हुआ है इलेक्ट्रिक फर्नेस, और ये वर्ड इस टाइम बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी है। आप न्यूज़पेपर में देखेंगे कि इलेक्ट्रिक फर्नेस मतलब होता है जो आपने देखा होगा कि जो इलेक्ट्रिक वाले जो सौदाग्रह होते हैं, यानी कि इसमें क्या होता है कि इसमें इलेक्ट्रिक तरीके से जो डेड बॉडी होती है उसको जलाया जाता है, उसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक फर्नेस। नेक्स्ट वर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है run aground. Run aground का मतलब क्या होता है? कोई मान लीजिए कि शिप वगैरह है और वो यहाँ पर पानी है और जैसे कि समुद्र में चल रही है और किनारे पर आती है तो बालू वगैरह में फंस जाती है, तो उसके लिए वर्ड आता है रन ए ग्राउंड, यानी कि जो हमारी शिप होती है या हमारी बोट होती है, शिप या बोट का जो बालू या मिट्टी में फंस जाना, उसके लिए हमारा वर्ड आता है run aground. Next word यहाँ पे लिखा हुआ है कम अशोर। कम अशोर मतलब क्या होता है? जो मछली वगैरह होती हैं, मछली वगैरह का जो किनारे, समुद्र के किनारे किनारे पर फंसना, उसके लिए वर्ड आता है कम अशोर। तो ये कुछ आज की इम्पोर्टेंट वोकैब्स थी। और जैसे कि इससे रिलेटेड मैं आपको अगर बात करूं तो एक वर्ड आता है कॉन्फ्लुएंस। कॉन्फ्लुएंस मतलब क्या होता है? कॉन्फ्लुएंस जिसे आप बोलते हैं संगम। संगम मतलब जहाँ पर आप देखते हैं कि तीनों नदियाँ यहाँ पर मिलती हैं, उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं कॉन्फ्लुएंस। तो जहाँ पर अस्थियाँ वगैरह विसर्जित करते हैं तो कॉन्फ्लुएंस मतलब होता है संगम। और यहीं पर एक वर्ड आता है अर्न, URN। Urn मतलब क्या होता है? अर्न मतलब होता है पॉट होता है, यानी कि जो मिट्टी का कलश होता है उसे बोलते हैं अर्न, URN, कलश।
तो ये सारी इससे रिलेटेड हैं और ये आज के लिए इतने रखते हैं। ओके, thank you guys, मिलते हैं जल्दी दूसरे वीडियो में। और आप डेली प्रैक्टिस करते रहें ताकि आपके लिए बर्डन कम होगा और आप अच्छे से चीज़ों को याद कर पाएंगे। Okay, thank you.